रोजाना रासी फल देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और शाथ ही बैल आइकन को भी प्रेस कर दें नमस्कार दोस्तों जै माता दिद स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में या समेच जिनका भी बड़ी है या फिर मेरे जनवर्शरी है उन्हें हमारी और से धेर सारी सुब काम नाए आप दिन दुगूनी राच्चोगूनी तरकी करें आए यहां जानती है किस राच्च के जातकों को लाब होगा और किने मिलेगी खुश खवरी आज भगवान श्री गणेश जी की किरपा किन राच्च जातकों पर होगी और कैसा रहेगा आज का दिन आए यहां जानती है बोधवार 23 जुन 2021 को आपका दैनिक राशी फल कैसा रहेगा किने मिलेगी सफल तब और कौन से जातक रहेगी दिक्कत में आईए यहां जानती हैं चलिए विडियो शुरू करती है दैनिक पंचांग से 23 जुन 2021 दिन आज बोधवार का है और जेश्ट मास के सुकल पंच की तरियोद सी तिथी बन रही है यहां सुबह के 6 बच कर 69 मिनट तक चलेगा और इसके आगे चतुर दसी और पुर्निमा तिथी प्रारम हो जाएगी नक्षातर रहेगी अनुराधा यहां सुबह के 11 बच कर 48 मिनट तक चलेगा और इसके उपरांत जेश्टा नामक नक्षातर प्रारम हो जाएगी योगी की वाद करें तो 7 दिनामक योग बन रही है यहां सुबह की 10 बच तक चलेगा और इसके उपरांत सुबह नामक योग प्रारम हो जाएगी आज का सूरी उदे कसमें यहाँ सुभ है कि 5 बचकर 46 मिनट पर होगा और सुर्यास्त होगा ठीक साम की 7 बचकर 11 मिनट पर सुरी रासी रहेगा मेथुन रासी और चंद्रमा आज ब्रिस्चिक रासी पर गोचर कर रहे हैं अर्थात आज के दिन का सुभ समय तो आज के डेट में कोई भी सुभ समय नहीं और आज का रहुकल का समय या ठीक दो पहर के 12 बसकर 29 मिनट से लेकर ठीक दो बसकर 9 मिनट तक चलेगा याद रखिएगा दोस्तों राहुकल के समय किसी भी तरह की नए और सुभ कारी की सुरुवात आप बिल्कुल भी ना करें अन्य था बीग नवाधाएं आज सकती है अब बात करते हैं आपके देनिक रास साथ अन्बन हो शकती है काम के सिलसिले में आप याद्रा बढ़ जाएंगे लेकिन उसके लिए थोड़ा शतर करेंगे निवेस के प्रस्ताब मिलेंगे और लैं देन करते समय आज आपको शावधान रहना होगा आन्य था आपके साथ नुक्सान होगा खास कर वाहन चलाते स समय शतर करें क्योंकि चोट लगने की आशंका बन रही है हम आपको बता दें रिष्टिदारों के साथ मुलाकात होगी और पैत्रिक संपती से जुड़े विवात बढ़ सकते हैं हम आपको बता दें तनाव गरस्त रहेंगे और अपने क्रोध पर नियंत्रन रखने का प्रय ब्रेकिंग चेतर से जुड़े लोगों के लिए आज का दिन बहुत ही सुब रहने वाला है और आपकी तरक्की की प्रवल संभावना है इसके अलावा फाइनेंस से जुड़े लोगों को भी अच्छे नतीजे मिल सकते हैं हम आपको बता दें अगर आप छात रहें तो आज के दिन आपके लिए तनावपूर रहने की संभावना है और अचानक आपकी सिक्षा में कोई बड़ी बाधा आ शकती है हम आपको बता दें खास कर यदि आप उच्छे सिक्षा के लिए कोई प्रयास कर रहे हैं तो आज आपका प्रयास विफल हो शकता है इसके लिए थोड करने की कोई जरूवत नहीं है क्योंकि ये जल्द ही आपकी समस्या का समाधान हो जाएगी हम आपको उता दें आपकी आर्थिक इस्तिती अच्छी रहेंगे जहां तक आपके स्वास्त की बात है तो आपका सारीरिक और मांशिक रूप से काफी मजबूत रहेंगे कुल मिला कर स्वास्त आपका बढ़िया रहेगा आज आपका सुब रंग हरा है और हरे रंग का कोई भी वस्तू अपने साथ रखे ये आपके लिए सुब रहेगा और आज आपका भाग्यंक 49 अगर आप भगवान शरी गनेश जी का सीधा आशिरवात प्राप करना जाती है तो वीड